Hello everyone, welcome to our channel guys. यहां पर आज हम बात करेंगे राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का कम्युनिटी मेडिकल हेल्थ ऑफिसर। ध्यान रखेंगे कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं इस नोटिफिकेशन का। तो यहाँ पे आपको मेंशन किया गया है सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी भर्ती 2022। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप क्या करेंगे, www.sso.rajasthan.gov.in पर जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर रहेगा। सबसे पहले आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है, जिसमें आप अपना जो आपका ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स है, वैलिड डॉक्यूमेंट्स है, उसके आधार पे ओटीपी के थ्रू रजिस्टर करेंगे। क्लियर रहेगा। एप्लीकेशन फॉर्म में जितने भी रिक्वायर्ड फील्ड रहेंगे उसको आपको फिल करना है। नेक्स्ट आता है एप्लीकेशन शुल्क। ध्यान रखिएगा जितने भी सामान्य वर्ग और क्रीमी लेयर के अन्य पिछड़ा वर्ग, ध्यान रखेंगे क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग हैं, सभी को साढ़े चार सौ रुपए देना है। राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर, राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर को तीन सौ पचास रुपए देने हैं और समस्त विशेष योग्यजन और राजस्थान के अनुसूचित जाति जनजाति के लिए ढाई सौ रुपए देने हैं। ध्यान रखिएगा ये तीन कैटेगरी दिया गया है एप्लीकेशन फी का। जनरल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर लग रहे हैं साढ़े चार सौ रुपए। क्लियर रहेगा। इसके अलावा कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसका ईडब्ल्यूएस है, यानी कि ढाई लाख रुपए से ज्यादा नहीं है किसी के परिवार की इनकम, तो उसके लिए दो सौ पचास रुपए यहां पर फी पे करना है। नेक्स्ट आता है आरक्षण। ध्यान रखिएगा गैर अनुसूचित क्षेत्र में अगर हम बात करें तो तीन हजार इकहत्तर पोस्ट है। ध्यान रखिएगा गैर अनुसूचित अनुसूचित क्षेत्र में अगर हम बात करें तो गैर अनुसूचित क्षेत्र में तीन हजार इकहत्तर, three zero seven one total post तीन हजार इकहत्तर है। इसके अलावा क्षैतिज आरक्षण की बात की गई है, अनुसूचित क्षेत्र के बारे में बात की गई है। ध्यान रखिएगा तीन हजार इकहत्तर पोस्ट में से क्षैतिज आरक्षण जो है इसमें टोटल आपका यहाँ पे भूतपूर्व सैनिक को तीन सौ तिरासी। इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे फिजिकली हैंडीकैप्ड या डिफरेंशियली एबल्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अलग अलग क्राइटेरिया दिया गया है। अब अनुसूचित क्षेत्र में हम बात करें आपसे तो अनुसूचित क्षेत्र में टोटल चार सौ साठ पोस्ट रखा गया है। ठीक है, तीन हजार इकहत्तर प्लस चार सौ साठ पोस्ट रखे गए हैं, यानी कि अगर हम बात करें आपसे तो तीन हजार पांच सौ इकतीस पोस्ट टोटल रखा गया है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए। क्लियर रहेगा। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के लिए टोटल पोस्ट जो है तीन हजार पांच सौ इकतीस रखा गया। चलिए ये तो बात हो गई पोस्ट की। अब बारी आती है विशेष सूचना में हमें क्या क्या चाहिए। ध्यान रखेंगे जितने भी अनुसूचित जाति हैं, जनजाति हैं, अति पिछड़ा वर्ग हैं, इसके अलावा आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग हैं, उनको गवर्नमेंट के नॉर्म्स के हिसाब से यहाँ पे आरक्षण प्रोवाइड किया जाएगा, उसके बारे में आपको बताया है। ठीक है, चलिए अगर कोई व्यक्ति स्पोर्ट्स कोटा से अप्लाई करना चाहता है तो स्पोर्ट्स कोटा में क्या क्या चीजें कंसिडरेबल होंगी उसके बारे में आपको यहां पर बताया गया है। ठीक है, नेक्स्ट आता है कि पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स का कंसिडरेशन किस आधार पर किया जाएगा उसके बारे में बताया गया है। अनुसूचित क्षेत्र के लिए विशेष प्रोविजन बनाई गई है। नेक्स्ट आता है आपका वेतनमान। ध्यान रखेंगे सैलरी, सैलरी आपका 25,000 पर मंथ रहेगा, ध्यान रखेंगे आप, पच्चीस हजार रुपए प्रति माह रहेगा। इसके अलावा बॉन्ड जो है, बॉन्ड ध्यान देंगे यहाँ पर कि आपका कैंडिडेट के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट रहेगी। तो मिनिमम जो है बीएससी इन कम्युनिटी हेल्थ या BSc nursing with the integrated curriculum यहाँ पे रिक्वायर्ड है, ठीक है। चलिए, यानी कि बीएससी कम्युनिटी हेल्थ के साथ साथ नर्सिंग आपका जीएनएम हो या बीएससी हो, इसके अलावा आयुर्वेद प्रैक्टिशनर बीएएमएस भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, ऑल कैंडिडेट्स जो है यहाँ पर क्या रहेगा उनका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट के आधार पर उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है अन्य योग्यताएं, हेल्थ आपका अच्छा होना चाहिए, गुड आपको लिसनिंग अगर हम बात करें तो अच्छे से आप देख सकते हैं, अच्छे से आप सुन सकते हैं, अच्छे से आप बोल सकते हैं। राष्ट्रीयता भारत का नागरिक, नेपाल का माइग्रेंट, भूटान का माइग्रेंट, तिब्बती रिफ्यूजी, इन सारी चीजों के बारे में यहाँ पे दिया गया है कि अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका आयु। आयु जो है 1 जनवरी 2023 को मिनिमम 21 इयर्स होना चाहिए और यहाँ पर मैक्सिमम 40 इयर्स होना चाहिए, ठीक है। काउंटिंग कब होगी? 1 जनवरी 2023 को, ध्यान रखिएगा इस चीज को। इसके अलावा अपर एज लिमिट में छूट दिया जाएगा ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर की अगर हम बात करें, और इसके अलावा राजस्थान राज्य के एससी एसटी कैंडिडेट्स को, ठीक है। चलिए, यहां पर परीक्षा शुल्क जमा करने के बारे में बताया गया है कि 8 नवंबर से लेकर के 12 दिसंबर, ध्यान रखिएगा यहां पर कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, तो 8 नवंबर से लेकर के 12 दिसंबर तक यहां पर जमाया जाम आप एप्लीकेशन के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ शुल्क जमा कर सकते हैं। परीक्षा आयोजन की अगर हम बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट सेंटर्स बनाए जाएंगे, वहीं पे आपका इसका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। It mean selection का क्राइटेरिया यहाँ पे जो है आपका रिटन टेस्ट है। चलिए क्लियर रहेगा ये सारी चीजें। आवेदन करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद ही आप यहाँ अप्लीकेबल है अप्लाई करने के लिए। W W dot R S M double S B dot Rajasthan dot G O V dot D O V dot in पे आप सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। देन आफ्टर आप अप्लाई ऑनलाइन की कंडीशंस में जाएंगे। यहाँ पे आपको बताया गया है कि क्या क्या चीजें रिक्वायर्ड होंगी, जैसे आपका फोटो कैसा होना चाहिए, हस्ताक्षर कैसे होने चाहिए, उसके बारे में इमेज का फॉर्मेट्स वगैरह कैसा होना चाहिए, इसके बारे में बताया गया है। अब नेक्स्ट आता है यहाँ पर क्या क्या रहेंगी। हंड्रेड रुपीज का अगर आपका कोई करेक्शन है तो करेक्शन के लिए ध्यान रखिएगा, करेक्शन के लिए आपको हंड्रेड रुपीज पे करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे डिक्टेशन की सुविधा के लिए अगर हम बात करें, स्क्राइब की रिक्वायरमेंट है, जैसे फिजिकली हैंडीकैप्ड कोई है तो स्क्राइब के लिए यहाँ पर उनको पहले से बताना होगा, इसके बारे में आपको बताया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका संशोधन में, ठीक है, ध्यान रखिएगा संशोधन के लिए प्रक्रिया की अगर हम बात करें कि अगर मान लो कोई करेक्शंस है आपके फॉर्म में तो उसके लिए अलग अलग कंडीशंस बताई गई हैं। प्रमाण पत्र के सत्यापन के बारे में बताया गया है। तो गाइज इसके बारे में अगर मैं आपको डायरेक्टली इन शॉर्ट बताऊं तो आपको 8 नवंबर से, ध्यान रखिएगा 8 नवंबर से एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है, मतलब होगा 8 नवंबर से एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है और सेवेंथ ऑफ दिसंबर तक, सेवेंथ ऑफ दिसंबर तक आप अप्लाई कर सकते हो। यानी कि 8 नवंबर, आज से एप्लीकेशन आपका स्टार्ट हो रखा है और साथ ही साथ कब से कब तक चलेगा, सेवेंथ ऑफ दिसंबर तक। तो ये है आपका कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन का अपडेट। बहुत जल्द हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट और नए अपडेट में। अप्लाई करने से पहले एक बार, एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ध्यान से जरूर पढ़िएगा। Okay, thank you so much.